Uttarakhand विधानसभा में यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल पेश किए जाने पर हंगामा और विरोध शुरू हो गया है। Uttarakhand सरकार ने मई 2022 में सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड न्यायाधीश के नेतृत्व में विशेषज्ञों की एक समिति गठित की थी। इस कमेटी ने बैठकों, परामर्शों, क्षेत्र के दौरे और एक्सपर्ट्स और जनता के साथ बातचीत के बाद मसौदा तैयार किया। इस प्रक्रिया में तेरह महीने से ज्यादा का वक्त भी लगा। बीजेपी ने 2022 विधानसभा चुनाव में अपने घोषणा पत्र में इसे लागू करने का वादा किया था। राज्य में सरकार बनने के बाद मार्च 2022 में ये कैबिनेट में पास हुआ था। इससे पहले कि हम आपको ये बताएं कि Uttarakhand UCC में क्या कुछ है, पहले आप ये जान लीजिए कि UCC लागू हुआ तो क्या होगा। सबसे पहले हर धर्म में शादी, तलाक के जो नियम है उस वो एक ही होंगे। जो कानून हिंदुओं के लिए वही दूसरों के लिए भी होंगे। बिना तलाक एक से ज्यादा शादी नहीं कर सकेंगे। मुसलमानों को चार शादी करने की छूट भी नहीं रहेगी। अब UCC लागू होने के बाद कई चीजें ऐसी भी हैं जो नहीं बदलेंगी, वो जान लीजिए। धार्मिक मान्यताओं पर कोई भी फर्क इसके बाद नहीं पड़ेगा। धार्मिक रीति रिवाज पर असर नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि शादी पंडित या मौलवी नहीं कराएंगे। खान पान, पूजा, इबादत, वेशभूषा पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। Uttarakhand UCC की दस बड़ी बातें जान लीजिए। पॉलीगैमी या बहुविवाह पर पूरी तरीके से रोक, मुस्लिमों में हलाला और इद्दत पर रोक। इसके अलावा सभी शादियों का अनिवार्य रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। इसके अलावा लिव इन रिलेशन का डिक्लेरेशन भी अब जरूरी हो जाएगा। बेटी को विरासत में बराबरी का हक मिलना होगा। लड़कियों के लिए शादी की उम्र 18 साल, तो वहीं लड़कों के लिए शादी की उम्र 21 साल होगी। साथ ही साथ आपको बता दें, पति पत्नी को तलाक के समान आधार देने होंगे। इसके अलावा पति पत्नी में अगर झगड़ा होगा तो बच्चों की कस्टडी किसे जाएगी, इसका प्रावधान है। और मुस्लिम महिलाओं को भी गोद लेने का अधिकार मिल सकेगा।